Hello friends, एक इम्पोर्टेंट करंट अफेयर सामने आ रहा है जो एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो Merck Young Scientist Award 2019 से किसे सम्मानित किया गया है 2020 में? तो Sakya Singha Sen है और राष्ट्रीय रसायन प्रयोगशाला से ये बिलोंग्स करते हैं। इनको रासायनिक विज्ञान में उल्लेखनीय अनुसंधान करने के लिए Merck Young Scientist Award 2019 से सम्मानित किया गया है। इसके बारे में कुछ और भी इम्पोर्टेंट बात को जानते हैं फ्रेंड्स। अब यहाँ पर हम जानेंगे Merck Young Scientist Award के बारे में। यह पुरस्कार दुनिया भर में संचालित विज्ञान और प्रौद्योगिकी मर्क कंपनी द्वारा स्थापित किया गया है Merck Young Scientist Award को, ठीक है। मर्क जो कंपनी है इसके फाउंडर हैं कौन? तो फ्रीडरिच जकोब मर्क हैं, ठीक है। इसकी स्थापना सोलह सौ अड़सठ में किया गया था। रसायन विज्ञान में सबसे कठिन समस्याओं को हल करने में विशेषज्ञता के साथ 10 साल से कम अनुभव वाले शोधकर्ताओं को यह पुरस्कार दिया जाता है, यानी कि Merck Young Scientist Award दिया जाता है। अब जान लेते हैं कि नेशनल केमिकल लेबोरेटरी यानी कि राष्ट्रीय रसायन प्रयोगशाला के बारे में, जो कि भारत की यानी कि लेबोरेटरी है, ठीक है। और कहाँ पर है? तो पुणे में है। इसकी स्थापना 1950 में की गई थी। इसके डायरेक्टर हैं अश्विनी अश्विनी नानगिया हैं, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।